Hello friends, welcome to my official YouTube channel study material A to Z air force group C. दोस्तों बड़ी अपडेट आ रही है कि आपके एक और एयरफोर्स स्टेशन का रिजल्ट जो कि डिक्लेयर कर दिया है और आप सभी के दोस्तों मोस्टली जो आपका क्वेश्चन है जो धांधली को लेकर उसके रिगार्डिंग भी आपकी अपडेट करने वाले हैं। और दोस्तों आपके जो कुछ एयर स्टेशन हैं जिनके यहाँ पे गाजियाबाद एयरफोर्स स्टेशन, अंबाला, आगरा और दोस्तों आपके आदमपुर और अन्य जो स्टेशन है जिनके अभी रिजल्ट को लेकर काफ़ी सारे कैंडिडेट हैं। और एक जो सबसे बेहतरीन जो आपका स्टेशन है रजोकरी दोस्तों स्टेशन है, जिसके रिजल्ट को लेकर बहुत सारे कैंडिडेट लगातार कंफ्यूज हैं और आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है। तो दोस्तों आप सभी की एक ही आपसे गुजारिश होती है कि आप जितना ज़्यादा एक साथ होंगे, जितनी ज़्यादा एकजुटता होगी, आप हमारे चैनल पे जुड़ जाइए एक साथ और आपका सभी का डाउट एक साथ क्लियर हो जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बिल्कुल दोस्तों जाइएगा और आपको आपको इसी प्रकार अपडेट मिलती रहेगी। All Trade के रिजल्ट दोस्तों जारी किए गए हैं और रिजल्ट का दोस्तों पैटर्न जो है थोड़ा सा चेंज है कि आपके यहाँ पे जो पास कैंडिडेट थे उनको भी एक साथ यहाँ पे बता दिया है और जो यहाँ पे जो फेल कैंडिडेट थे उनको भी बता दिया है। तो ये जो रिजल्ट है आप कहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे, तो ये रिजल्ट दोस्तों आपको मैंने टेलीग्राम पे ही प्रोवाइड करवा दिया है। ऑलरेडी आप जाकर देख भी सकते हैं, टेलीग्राम का वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है। तो गाइज आप देख सकते हैं ये जो कि प्रयागराज का रिजल्ट लिस्ट यहाँ पे आपका जो कि यहाँ पे डिक्लेयर किया गया है, आप खुद देख सकते हैं रिजल्ट लिस्ट है। इस प्रकार से आपकी रिजल्ट लिस्ट है, अलग-अलग तरीके से मैंने डाल दिया है। अगर एक दो भी कुछ भी रह गए हैं तो आपको ये भी रिजल्ट मैं चेक कर लूँगा, क्योंकि यहाँ पे कैंडिडेट का कमेंट आया है। एक बार मैं यहाँ पे आपको दिखा भी देता हूँ। यहाँ पे आप देखेंगे डाउट ग्रुप ओपन करें तो यहाँ पे देखिए जो कि कैंडिडेट का यहाँ पे कमेंट है। तो भाई आ, मैं चेक कर लेता हूँ कि आपके यहाँ पे कौन सी सीरीज नहीं बाकी रही है। एक बार मैं वीडियो अपलोड कर देता हूँ, पूरी जानकारी दे देते हैं, फिर आपके यहाँ पे डिस्कस कर लेंगे। गाइज अगर आप मेरे से बातचीत करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने Instagram का लिंक डाल दिया, तो यहाँ पे Instagram पे आके फॉलो कर लीजिएगा। तो दोस्तों आप चेक कर सकते हैं जितने भी कैंडिडेट हैं जिनका नाम आया है एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। और जितने भी कैंडिडेट हैं, सिलेक्ट कैंडिडेट हैं, पास कैंडिडेट हैं, ये आपके यहाँ पे अच्छी तरह से इनके एग्जाम कंडक्ट हुए थे। अभी आप देख सकते हैं जो कि इस टाइम पे ये एमटीएस के कैंडिडेट होते हैं और एमटीएस के लिए आपको पता ही है, लेकिन एमटीएस के लिए स्किल के बारे में बता देता हूं क्योंकि आपको हो सकता है पता नहीं हो जो नए कैंडिडेट आए हैं और आप एक उम्मीद लेकर आते हैं हमारे चैनल पे कि आपको जो है पूरी चीज़ें पता हो। तो ग्रास कटिंग होगी, लोडिंग अपलोडिंग वाला सामान और सफाई के रिगार्डिंग कुछ कार्य आपसे दोस्तों यही आपका स्किल के अंदर करवाया जाएगा। तो ये दोस्तों हाल फिलहाल का ही रिजल्ट है जो कि आपके एग्जाम अभी कंडक्ट करवाए गए थे, उनके रिजल्ट जो तुरंत जारी कर दिए हैं। तो ये रिजल्ट लिस्ट है, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं आ, ये रिजल्ट लिस्ट है, एमटीएस की रिजल्ट लिस्ट है दोस्तों, और यहाँ पे पूरी जानकारी आपको ये जो है आप देख सकते हैं। तो ये रिजल्ट लिस्ट है जो कि मैंने प्रोवाइड करवा दी है टेलीग्राम पे, आप आकर आसानी से अपना नाम चेक कर सकते हैं। बिल्कुल हम टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, लेकिन जो मुद्दा है कुछ और ही है जिसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो एक दो सबसे बड़ा जो मुद्दा है यहाँ पे है, चलिए मैं इनको ऑफ कर देता हूँ। तो गाइज सबसे बड़ा जो मुद्दा आपका है वो है सबसे बड़ा मुद्दा कि आपका एक तो जो रजोकोरी जो एयर स्टेशन है उसके रिजल्ट को लेकर, कि उसका जो फाइनल रिजल्ट को लेकर यही कहा जा रहा है कैंडिडेट के द्वारा कि सर इसकी में धांधली हुई है। और यहाँ पे कैंडिडेट जैसे ही कॉल करते हैं तो उन्हें कभी बोला जाता है कि मंडे को रिजल्ट आएगा, कभी बोल रहे हैं कि आपका मंडे को रिजल्ट आ जाएगा, और मंडे को पूछते हैं तो फिर दोबारा बोलते हैं कि मंडे को रिजल्ट आ जाएगा। यानी कहने का मतलब, एक बार मैं आपको प्रूफ दिखा देता हूँ, एक कैंडिडेट ने यहाँ पे मैसेज किए थे सर, यहाँ पे दिखा देते। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं एयरफोर्स स्टेशन रजोकोरी, यहाँ पे देखिए राजोकोरी और 25 विंग का रिजल्ट आ गया है, लेकिन लिस्ट नहीं लगाई है, कृपया इस मुद्दे पर आवाज़ उठाइए। यहाँ पे कैंडिडेट जो कि बार बार ये भाई बोल रहे हैं कि सर आप मुद्दा नहीं उठा रहे हैं, कैसे उठाएं? एक चीज़ आप सोचो, अगर आपके कहने पे चलो मैंने मंडे को यहाँ पे बोल, इन्होंने पूछा भी है कि मंडे पे आपको जो यहाँ पे रिजल्ट लिस्ट जो डिक्लेयर कर दी है, लेकिन इन्होंने रिजल्ट नहीं दिखाया है। तो एक चीज़ अगर आप खुद देख रहे हैं तो यहाँ पे आपको भी लगता होगा कि धांधली हुई है कि आपका एयरफोर्स रिजल्ट नहीं दे रही है। तो कि वहाँ पे एक चीज़ अगर आप कंफर्म कर रहे हो तो भाई कॉल से अगर उनका द्वारा यही कह रहा है कि मंडे को आपका रिजल्ट आएगा, तो अगर अगर वहाँ पे ज्वाइनिंग हो भी गई है, मान लो अगर ज्वाइनिंग हो भी गई है, तो हमारे पास अगर जब तक कोई प्रूफ नहीं है तो हम कुछ नहीं कर सकते। ये चीज़ कि आपको मंडे बोला जा रहा है, हम एक कोई चीज़ इसका प्रूफ लेकर, तो कोई ये बड़ा प्रूफ नहीं है कि हम मंडे बोला जा रहा है। अगर भाई वो रिजल्ट जारी करेंगे तभी हम, अगर नहीं भी करते हैं तो भाई हम क्या करें, एक चीज़ अगर आप पूछो। और एक चीज़ है कि आप वहाँ पे जाकर कंफर्म कर सकते हैं, जो कैंडिडेट भाई रजोकोरी जो आपका एयरफोर्स स्टेशन लगता है वहाँ पे आप जाकर पता कर सकते हैं कि रिजल्ट आपके फाइनल। लेकिन एक बार जो रजोकोरी जो फाइनल जो कैंडिडेट हैं जिनके डीबी या पुलिस वेरिफिकेशन सारी चीज़ क्या हो गई हैं, ये चीज़ एक बार कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, या मेरे से एक बार कांटेक्ट ज़रूर कर लीजिएगा। मैं इन्हीं भाई से पूछूंगा कि आपका क्या फाइनल वगैरह कुछ हुआ है तो। तो यहाँ पे आप देख तो मैं नंबर मेंशन कर देता हूँ, जो है।
यहाँ पे ये नंबर है दोस्तों, व्हाट्सएप नंबर है, जिनके भी यहाँ पे जो रज्जो कोरी जो एयर स्टेशन है, जिनके यहाँ पे डीवी हो गया है, पुलिस वेरिफिकेशन हो गया है, या फिर अदर जो भी हो गया है, एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर हम सोचेंगे कि आपकी ज्वाइनिंग हुई है नहीं हुई है, रिजल्ट लिस्ट नहीं निकाली कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन एक चीज़ और भी बोल रहे हैं कि यहाँ पे फाइनल रिजल्ट लिस्ट नहीं निकाली, तो अगर ये हो चुके हैं तो फिर कोई बात नहीं है कि हम समझ लेंगे कि ज्वाइनिंग वगैरह हो जाएगी। तो ये चीज़ आप थोड़ा सा क्लियर करना पड़ेगा भाई कि आपका फाइनल रिजल्ट नहीं दे रहे हैं तो उनके पीछे क्या कारण है। स्किल हो गया है, सारी चीज़ें हो गई है, तो थोड़ा सा तो हमें अब टाइम लग रहा है, तो इसी पे तो हम कुछ नहीं कह सकते ना। जब तक ये कहने से कि हम कॉल किया वो मंडे की बोल रहे हैं तो हम इस पे आवाज़ उठा लें, तो भाई इस पे आवाज़ नहीं उठ सकती, आप खुद समझ लीजिएगा। जिस प्रकार से मैंने आपको पता है कि एक दिल्ली के अधिकारी थे जिन्होंने उनसे बातचीत की थी एक भाई ने, और उसका रिकॉर्डिंग पूरा था, लेकिन उन्होंने मना कर दिया था कि रिकॉर्डिंग नहीं डालनी है। तो मैं उसके बारे में आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि भाई जिनके भी रिजल्ट है वो बोल रहे थे कि आपके पास अगर कठोर सबूत है और एकजुटता बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप बहुत सारे कैंडिडेट होकर एक साथ होकर अगर इकट्ठा हो पाएंगे तभी जो कुछ हो पाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं हो पाएगा नहीं, वरना आप रिजल्ट रिजल्ट करते रह जाओगे, चाहे वो गाजियाबाद का हो चाहे वो अदर जो स्टेशन जो जिनके बचे हुए रिजल्ट हैं। तो देखिए जितना भी है कि राजा कोरी जो एयरफोर्स स्टेशन है उनके रिजल्ट को लेकर, तो भाई एयरफोर्स स्टेशन से यही गुंजाइश है कि आप जल्दी जैसे जो इनका रिजल्ट डिक्लेयर करो, फाइनल रिजल्ट है। काफ़ी सारे कैंडिडेट वेट कर रहे हैं, तो प्लीज़ आप जो इनको, क्योंकि जब ये एक साथ जब एक साथ खड़े होंगे तो दिक्कत आपको होगी ज़रूर। तो थोड़ा सा इस चीज़ को दोस्तों यहाँ पे वीडियो को शेयर करो, क्योंकि आप सभी का साथ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और चैनल सब्सक्राइब कर लो भाई, और आपको अपडेट तो ऐसे ही मिलती रहेंगी। और जो गाजियाबाद है भाई, गाजियाबाद का रिजल्ट आ जाएगा, कुछ नहीं कह सकते, गाजियाबाद का पता ही नहीं कुछ क्या एयर स्टेशन है। और अब वीकली इंतज़ार करना पड़ेगा, गाजियाबाद का आएगा तो बता दिया जाएगा। और देखिए जिनके भी फाइनल रिजल्ट आने हैं तो फाइनल रिजल्ट का वेट करते रहो, बस यही है, क्योंकि कोई कुछ नहीं कर सकते जब तक रिजल्ट नहीं आए। धांधली वगैरह के बारे में भी सुनने से कुछ नहीं होता, जब तक कोई प्रूफ नहीं है, जब तक हमारे पास कोई भी सबूत नहीं है, तब तक हमारा कोई कोई कोर्ट जो है वो आपका तभी चीज़ें मांग देगी जब आपके पास कोई ना कोई प्रूफ हो। तो ये नहीं कि आपका रोल नंबर नहीं आया, ये रोल नंबर नहीं आया, इससे जो आपका रिजल्ट है नहीं डिक्लेयर, भाई ये सारी चीज़ें आप समझ सकते हैं। तो गाइज बस यही आपके लिए इम्पोर्टेंट अपडेट थी जो कि मैं यहाँ पे अपडेट कर दिया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत। सपोर्ट आपका मेरे साथ दोस्तों बना रहे और आपको मैं जितना हो सकेगा उतना सपोर्ट आपको हमेशा करता रहूँगा। जय हिंद।